सांख्य गणना यानी कि संख्याओं की गिनती। सबसे पहले मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कितनी बड़ी संख्या को गिन सकते हैं? तो आप में से कुछ लोगों का जवाब होगा कि हज़ार, लाख, करोड़, अरब या फिर खरब तक। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इससे आगे भी संख्या की गिनती हो सकती है? जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप दुनिया की सबसे बड़ी संख्या की गिनती के बारे में जानने वाले हो और साथ ही साथ इस दुनिया की सबसे बड़ी संख्या के बारे में भी जानने वाले हो। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर से देखिएगा। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर एक के पीछे एक शून्य है तो उसे हम दस कहते हैं। अगर एक के पीछे दो शून्य है तो उसे सौ कहते हैं। अगर एक के पीछे तीन शून्य है तो उसे हज़ार कहते हैं। अगर एक के पीछे चार शून्य है तो उसे दस हज़ार कहते हैं। अगर एक के पीछे पाँच शून्य है तो उसे एक लाख कहते हैं। अगर एक के पीछे छः शून्य है तो उसे दस लाख यानी कि वन million कहते हैं। अगर एक के पीछे सात शून्य हो तो उसे एक करोड़ यानी कि दस million कहते हैं। अगर एक के पीछे आठ शून्य हो तो उसे दस करोड़ यानी कि सौ million कहते हैं। अगर एक के पीछे नौ शून्य है तो उसे एक अरब यानी कि वन billion कहते हैं। अगर एक के पीछे दस शून्य है तो उसे दस अरब यानी कि ten billion कहते हैं। अगर एक के पीछे ग्यारह शून्य है तो उसे एक खरब यानी कि सौ billion कहते हैं। अगर एक के पीछे बारह शून्य है तो उसे एक नी खरब यानी कि एक trillion कहते हैं। अगर एक के पीछे तेरह शून्य है तो उसे एक पदम यानी कि दस trillion कहते हैं। अगर एक के पीछे चौदह शून्य है तो उसे एक महापदम यानी कि सौ trillion कहते हैं। अगर एक के पीछे पंद्रह शून्य है तो उसे एक शंकु यानी कि एक quandrillion कहते हैं। अगर एक के पीछे सोलह शून्य है तो उसे एक जबाती शंकु यानी कि दस quandrillion कहते हैं। अगर एक के पीछे सत्रह शून्य है तो उसे एक अंत्य यानी कि सौ quandrillion कहते हैं। अगर एक के पीछे अठारह शून्य है तो उसे एक मध्य यानी कि एक quantillion कहते हैं। अगर एक के पीछे उन्नीस शून्य है तो उसे एक परार्ध यानी कि ten quantillion कहते हैं। अगर एक के पीछे बीस शून्य है तो उसे एक महापरार्ध यानी कि सौ quantillion कहते हैं। अगर एक के पीछे इक्कीस शून्य है तो उसे एक धुंध यानी कि वन सेक्सटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे बाईस शून्य है तो उसे एक महाधुन यानी कि दस सेक्सटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तेईस शून्य है तो उसे एक अक्षौहिणी यानी कि सौ सेक्सटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे चौबीस शून्य है तो उसे एक महाअक्षौहिणी यानी कि वन सेप्टिलियन कहते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में भगवान श्री कृष्ण के पास उस समय एक महाअक्षौहिणी लोगों की सेना थी जिसका वर्णन आज भी दुनिया के सबसे बड़े ग्रंथ महाभारत में मिलता है। दोस्तों, एक के पीछे चौबीस शून्य हो तो उसे हम एक महाअक्षौहिणी कहते हैं, लेकिन हिंदी में एक महाअक्षौहिणी से ज़्यादा संख्या की गिनती नहीं है, इसलिए आगे हम जानेंगे कि इंग्लिश भाषा में ज़्यादा संख्याओं के नाम क्या है। दोस्तों, अगर एक के पीछे सत्ताईस शून्य हो तो उसे ऑक्टिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तीस शून्य हो तो उसे नोनिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तैंतीस शून्य है तो उसे डेकिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे छत्तीस शून्य है तो उसे अनडेकिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे उनचालीस शून्य है तो उसे डिओडेकिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे बयालीस शून्य है तो उसे ट्रेडेकिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे पैंतालीस शून्य है तो उसे कोटियोर डेकिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे अड़तालीस शून्य है तो उसे क्वाइन डेकिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे इक्यावन शून्य है तो उसे से डेकिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे चौवन शून्य है तो उसे सेप्टेन डेकिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे सत्तावन शून्य है तो उसे ऑक्टोडेकिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे साठ शून्य है तो उसे नोवेंके डेकिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तिरसठ शून्य है तो उसे विजिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे छियासठ शून्य हो तो उसे अनविजिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे उनहत्तर शून्य हो तो उसे डिओ विजिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे बहत्तर शून्य हो तो उसे ट्रेसवी विजिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे पचहत्तर शून्य हो तो उसे कोटियोर विजिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे अठहत्तर शून्य हो तो उसे क्वाइन विजिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे इक्यासी शून्य हो तो उसे सेस्वी जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे चौरासी शून्य हो तो उसे सेप्टेमवी जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे सतासी शून्य हो तो उसे ऑक्टो विजिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे नब्बे शून्य हो तो उसे नोवेम विजिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तिरानवे शून्य हो तो उसे ट्राई जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे छियानवे शून्य हो तो उसे अनट्राई जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे निन्यानवे शून्य हो तो उसे डिओट्राई जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक सौ दो शून्य हो तो उसे टेस्ट्री जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक सौ पाँच शून्य हो तो उसे कोटियोर ट्राई जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक सौ आठ शून्य हो तो उसे क्वाइंट्राई जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक सौ ग्यारह शून्य हो तो उसे सेस्ट्री जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक सौ चौदह शून्य हो तो उसे सेमटेन ट्राई जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक सौ सत्रह शून्य हो तो उसे ऑक्टोट्राई जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक सौ बीस शून्य हो तो उसे नॉनवेंट्राई जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक सौ तेईस शून्य हो तो उसे कोड्रा जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक सौ तिरपन शून्य हो तो उसे क्वाइनको जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक सौ तिरासी शून्य हो तो उसे सेक्सा जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे दो सौ तेरह शून्य हो तो उसे सेप्टुआ जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे दो सौ तैंतालीस शून्य हो तो उसे ऑक्टो जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे दो सौ तिहत्तर शून्य हो तो उसे नोना जिंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तीन सौ तीन शून्य हो तो उसे सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तीन सौ छह शून्य हो तो उसे अनसेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तीन सौ तैंतीस शून्य हो तो उसे डेसी सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तीन सौ छत्तीस शून्य हो तो उसे अनडेसी सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तीन सौ तिरसठ शून्य हो तो उसे विजिंटी सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तीन सौ छियासठ शून्य हो तो उसे अनविजिंटी सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तीन सौ तिरानवे शून्य हो तो उसे ट्राइजिंटा सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे चार सौ तेईस शून्य हो तो उसे कोडरा जिंटा सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे चार सौ तिरपन शून्य हो तो उसे क्वाइन कुओ जिंटा सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे चार सौ तिरासी शून्य हो तो उसे सेक्सा जिंटा सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे पाँच सौ तेरह शून्य हो तो उसे सेप्टियुआ जिंटा सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे पाँच सौ तैंतालीस शून्य हो तो उसे ऑक्टोजिंटा सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे पाँच सौ तिहत्तर शून्य हो तो उसे नोनाजिंटा सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे छः सौ तीन शून्य हो तो उसे ड्यू सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे नौ सौ तीन शून्य हो तो उसे ट्रे सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक हज़ार दो सौ तीन शून्य हो तो उसे कॉन्ड्रिन जेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक हज़ार पाँच सौ तीन शून्य हो तो उसे क्वाइन जेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे एक हज़ार आठ सौ तीन शून्य हो तो उसे सेस सेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे दो हज़ार एक सौ तीन शून्य हो तो उसे सेप्टिन जेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे दो हज़ार चार सौ तीन शून्य हो तो उसे ऑक्टिन जेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे दो हज़ार सात सौ तीन शून्य हो तो उसे नॉन जेंटिलियन कहते हैं। अगर एक के पीछे तीन हज़ार तीन शून्य हो तो उसे मिलीनिलियन कहते हैं। और अगर एक के पीछे एक लाख शून्य हो तो उसे टेन डिओ ट्राई जिंटिलियन कहते हैं, जिसे गूगल के नाम से भी जाना जाता है। और अगर एक के पीछे दस लाख शून्य हो तो उसे googool plex कहते हैं। और googool plex दुनिया की सबसे बड़ी संख्या है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने जाना कि बड़े बड़े अंकों की गिनती को क्या कहते हैं और दुनिया की सबसे बड़ी संख्या googool plex के बारे में भी जाना। तो दोस्तों, कैसी लगी ये वीडियो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हमेशा के लिए ज़रूर से ऑन कर दीजिएगा। और अगर ये वीडियो आपको नॉलेजेबल लगी हो तो इसे अपने बेस्ट फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा। और हाँ, thanks for watching this video.